वेल्कम टू माई यूटूब चैनल नेहा भी हल्दी गुलाब जल तोचा के पीच को संतुलित करता और मुहासी का इलाज करने में मदद करता है गुलाब जल के इस्तेमाल से सबसे असान तरीका है इसके लिए आप एक स्प्रे बोतल ले और उसमें रोज वाटर डाले अब अपने फेस को किसी जेंटल क्लीनर की मदद से साफ करें और सूखने दे इसके बाद आप गुलाब जल को अपनी स्कीन पर स्प्रे करें और करीबन आधे मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दे आखरे में टीशू पेपर की मदद से वाइप करें आखरे में फेस पर मॉस्ट्राइजर अपलाई करें ऐसा करने से कुछी दिनों में आपको अपनी स्कीन में फर्क में जराने लगेगा इसके अलावा यान उसका स्केर्मियों में आपके चेहरे को ठंड़ भी पहुंचाएगा अगर आप गुलाब जल को नीवू के रच के साथ इस्तेमाल करती है तो इससे आपकी स्कीन लाइटेन होगी दरसल नीवू में पाया जाने वाला विटामिन सी एंटी ओक्रिडन से धरपूर होता है जो तोचा के नुकसां से लड़ने में मदद करता है इसमें एंटी इंफिलामेट्रिक गुण भी होते हैं जो तेजी से पीमपल से छुटकर आप पाने में मदद करते हैं विटामिन कोलेजन के उत्पादन को बढ़ावा देने में मदद करता है यह जो मुहासे के निशान को ठीक करने में मदद करता है इसके लिए आप सबसे पहले अपने स्कीन को साप करें इसके बाद एक छोटा चमच गुलाव जल्वें एक छोटा चमच निवो का रस मिला है और इसे अपने चेहरे को परभाविक शेत्रों पर लगाएं इस निशन को लगवग 15-20 मिर्ट तक लगा रहें दें अपिर इसे ढोले हाला कि अगर सब्सक्राइडनेस या इरिटेशन हो रहे है तो इस निशन को अजमाने से आप बच्चे